Hello guys, this is Arti Chaudhary. सभी को बिल्कुल very good morning, Radhe Radhe, Ram Ram. कैसे आप सब? बढ़िया, फर्स्ट क्लास। एक बार जरा कमेंट करके कंफर्म कर दीजिए बच्चा की ऑडियो वीडियो सब कुछ ऑल ओके है, ठीक है। एक बार जरा कंफर्म करिए। आज आपका बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है, क्या बच्चा? Skeleton System यानी कि कंकाल तंत्र। यदि मैं आपसे बात करूं कि हमारे शरीर में टोटल कितनी हड्डियां होती हैं, तो बच्चा हमारे शरीर में टोटल आपकी दो सौ छह हड्डियां होती हैं। कितनी बच्चा? दो सौ छह हड्डियां होती हैं। ये दो सौ छह हड्डियां कैसे हमारे शरीर में कहां पर लोकेटेड है, उनका नाम क्या है, अगले एक घंटे में ये सारी चीजें बच्चा आप लोग सीखने वाले हो, ठीक है। ये सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है, सबसे छोटी हड्डी कौन सी है, ठीक है, आपके जबड़े वाली हड्डी को क्या कहते हैं, आपके माउथ के ऊपर वाली हड्डी को हम लोग क्या कहते हैं। तो कुछ ऐसे बेसिक क्वेश्चंस और कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट के साथ में इस चैप्टर को हम लोग कंप्लीट करेंगे। सो प्लीज क्लास को आप लोग लास्ट तक पूरा अटेंड किया करें। जैसा कि मैं आपसे पहले ही बोलती हूँ कि बच्चा ये कोई इंटरेस्टिंग वीडियोस नहीं है आपकी कि ठीक है आपने मिनट दो मिनट की कोई वीडियो देखी उसके बाद में इंटरेस्ट नहीं आया तो आपको आपने छोड़ दिया, ऐसा आप नहीं कर सकते हैं। ये आपकी क्लास होती है और क्लास में आपको पूरा ही अटेंड करना होगा। आप यदि पूरी क्लास अटेंड नहीं करेंगे तो बच्चा आप लोग खुद अपने आप को पीछे कर रहे हैं। ऑनलाइन को ऑफलाइन की तरह जब तक आपका दिमाग एक्सेप्ट नहीं करेगा, जब तक बच्चा आप लोगों का सक्सेस रेट हमेशा कम ही रहेगा, ठीक है। तो चलो बच्चा, यदि आपको मेरी क्लासेस अच्छी लगती है सो प्लीज आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे और Adda 247 की एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड जरूर करके रखेंगे, because बहुत सारे डेली आपको फ्री कंटेंट यहाँ पर प्रोवाइड कराया जाता है। बताइए जी, मनुष्य के शरीर में हड्डियों की संख्या कितनी है, यानी कि हमारे शरीर में कुल कितनी अस्थियां पाई जाती हैं, हमारे शरीर में कुल कितनी अस्थियां पाई जाती हैं बताइए। How many bones found in human skeleton और बॉडी, बताइए मनुष्य के शरीर में कुल कितनी हड्डियां पाई जाती हैं, मनुष्य के शरीर में कुल कितनी हड्डियां पाई जाती हैं बताइए। <clears throat> दो टाइप में होती हैं, ठीक है बच्चा सृष्टि। चलो बताइए हमारे शरीर में टोटल कुल कितनी हड्डियां पाई जाती हैं? देखो दो सौ छह, और ये दो सौ छह हड्डियां जो है बच्चा ये आपके शरीर में, ये आपके शरीर में बच्चा दो, अरे बच्चा ये क्या हो गया भैया, ठीक है, ये हमारे शरीर में बच्चा आपके दो पार्ट में डिवाइड है। एक होता है आपका एक्सियल Skeleton System, आराम से पढ़ेंगे बिल्कुल, एक्सियल Skeleton System यानी कि अक्षीय कंकाल तंत्र, और एक होता है आपका appendicular skeleton system, appendicular skeleton system यानी कि उपांगीय कंकाल तंत्र, ठीक है, क्लियर जी। एक्सियल Skeleton System में हड्डियों की संख्या होती है अस्सी और अपेंडिकुलर Skeleton System में हड्डियों की संख्या होती है एक सौ छब्बीस। दोनों को जरा ऐड करना, जब हम अस्सी और एक सौ छब्बीस को ऐड करेंगे तो आपका कितना हो जाएगा दो सौ छह। अभी मैंने आपको बोला नहीं था दो सौ छह की दो सौ छह हड्डियां हम आपको याद कराएंगे, देखो याद करा दिया। नहीं भाई, ये तो आपके साथ में थोड़ी सी यहाँ पर नाइंसाफी हो गई, क्योंकि मैंने आपको साथ ही साथ ये भी कहा था कि ये दो सौ छह हड्डियां कौन सी हड्डी कहाँ पर पाई जाती है ये भी हम लोग याद करेंगे। तो देखो बच्चा, पहले हम लोग याद करते हैं एक्सियल Skeleton System में हमारे शरीर में कौन सी हड्डियां पाई जाती हैं।
हमारे सर से लेकर पेल्विक तक का जो रीजन होता है, मतलब हमारे शरीर की वो सारी हड्डियां जो एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं, जिसको आम भाषा में हम धड़ भी बोलते हैं, वो आपकी एक्सियल स्केलेटन सिस्टम में आती हैं, ठीक है। जैसे कि आपकी क्रैनियम यानी कि आपकी खोपड़ी की हड्डियां, क्रैनियम यानी खोपड़ी की हड्डियां जिनकी संख्या होती है आपकी कितनी बच्चा, आठ। देन उसके बाद में बच्चा आपकी क्या, क्रैनियम के बाद आपकी क्या फेस शुरू होता है, यानी कि आपकी फेस की हड्डियां जिनकी संख्या होती है आपकी फोर्टीन, जिनकी संख्या आपकी क्या होती है फोर्टीन। फिर उसके बाद में बच्चा आपकी ईयर बोन, ईयर बोन यानी आपकी कान की हड्डी जिनकी संख्या होती है छह। फिर उसके बाद में बच्चा आपकी थ्रोट बोन, थ्रोट बोन जिसको हम हायोड भी बोलते हैं, संख्या होती है इसकी आपकी एक। ओके, संख्या कितनी होती है एक। और हमारे शरीर में क्वेश्चन पूछा जाता है कि यू शेप की कौन सी बोन है, तो बच्चा यू आकार की आपकी कौन सी हड्डी है, ये थ्रोट बोन हमारे शरीर में यू आकार की हड्डी है। क्लियर जी, गले तक आ गए। फिर उसके बाद में होती है रिब्स, बारह जोड़ी और संख्या में चौबीस। एक हड्डी होती है जो सारी की सारी रिब्स को आपस में कनेक्ट करके रखती है, जिसका नाम होता है स्टेरनम, या जिसको हम टाई बोन भी बोलते हैं, जिसको हम टाई बोन भी बोलते हैं। तो ये आपकी पच्चीस हो गई। फिर उसके बाद में बच्ची बच्चा बचती है आपकी क्या, वर्टिब्री, क्या वर्टिब्री यानी कि आपकी कशेरुकी, ठीक है बच्चा, क्या आपकी कशेरुकी। तो ये आपकी क्या है, छब्बीस होती हैं किसी भी अडल्ट के अंदर। तो ये आपकी यहाँ पर टोटल अस्सी हड्डियां बच्चा, आप लोग काउंट कर लेना आराम से बैठ के, ठीक है। ये अस्सी हड्डियां मैंने आपको गिना दी। अब एक सौ छब्बीस हड्डी कैसे हैं, देखो एक सौ छब्बीस हड्डियां अपेंडिकुलर स्केलेटन सिस्टम यानी हमारे उन अंगों में उपस्थित हड्डियां जो हमारे शरीर से बाहर की तरफ मूव कर सकते हैं, जैसे कि हमारे हाथ और पैर में पाए जाने वाली हड्डियां, ठीक है। यानी तीस हड्डी होती है हमारे एक हाथ में और तीस हड्डी होती है हमारे एक पैर में। तो दोनों हाथ दोनों पैरों में कितनी हड्डियां हो गई आपकी, साठ इसमें हो गई और साठ आपकी इसमें हो गई। एक हाथ को जोड़ने के लिए दो हड्डियों की जरूरत होती है, तो दोनों हाथों को जोड़ने के लिए चार हड्डियों की हो गई। एक पैर को जोड़ने के लिए एक हड्डी की जरूरत होती है, तो दोनों पैरों को जोड़ने के लिए दो हड्डियों की। तो ये कितनी हो गई आपकी एक सौ छब्बीस हड्डियां। तो दो सौ छह हड्डियां मैंने आपको गिना दी। हाँ जी, ओके, दो सौ छह हड्डियां बच्चा मैंने यहाँ पर आपको गिना दी हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार। मनुष्य के शरीर की सबसे लंबी हड्डी कौन सी है? मनुष्य के शरीर की सबसे लंबी हड्डी इनमें से कौन सी है बताइए। मनुष्य के शरीर की सबसे लंबी हड्डी इनमें से आपकी कौन सी है? हमारे शरीर की सबसे लंबी हड्डी कौन सी है बताइए।
हमारे शरीर की सबसे लंबी हड्डी इनमें से कौन सी है? तो हमारे शरीर की बच्चा सबसे लंबी हड्डी आपकी कौन सी होती है? आपकी फीमर होती है। कौन सी होती है? फीमर होती है, जो कहाँ पाई जाती है? हमारे थाई यानी कि आपकी जांघ के अंदर पाई जाती है, ठीक है, जांघ के अंदर, ठीक है। ये आपकी थाई है, तो यहाँ पर ये जो हड्डी पाई जाती है ये होती है फीमर। ये होती है आपकी क्या बच्चा? फीमर, जो हमारे शरीर की सबसे लंबी हड्डी है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार। यहाँ पर बच्चा मैंने आपको दिखाया है कि फीमर देखो आपकी कहाँ, जांघ में पाए जाने वाली जो ये जो आपकी हड्डी है, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं? ये हमारे शरीर की सबसे लंबी हड्डी है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। मनुष्य के शरीर में मांसपेशियों की संख्या कितनी है? मनुष्य के शरीर में मांसपेशियों की संख्या कितनी है बताइए। <clears throat> मनुष्य के शरीर में मांसपेशियों की संख्या कितनी होती है बताइए, फटाफट बताइए जल्दी जल्दी। मनुष्य के शरीर में मांसपेशियों की संख्या आपकी कितनी होती है? तो मनुष्य के शरीर में मांसपेशियों की संख्या होती है आपकी 656। कितनी बच्चा? 656। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। मांसपेशियों में संकुचन के लिए कौन से प्रोटीन उपस्थित होते हैं, या हमारी मसल्स के अंदर इनमें से कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? हमारी मसल्स के अंदर इनमें से आपका कौन सा प्रोटीन पाया जाता है बताइए। हाँ बच्चा, चिराग बैच यूट्यूब पर आपका चलता रहेगा, ठीक है, आपके एग्जाम तक वो बैच एज इट इज चलता रहेगा, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। 600 प्लस होती हैं, 656 प्लस होती हैं एक्चुअली में, ठीक है। तो 656 वाला आपका एक ही ऑप्शन था, इसलिए हमने 656 को टिक कर दिया है। ओके जी, तो actin and myosin, actin and myosin बच्चा ये दो प्रोटीन पाया जाते हैं कहाँ पर? आपकी मसल्स के अंदर, जो हमारी मसल्स को रिपेयर करने में, या मसल्स में जब आपने देखा ना वर्कआउट वगैरह आप लोग करते हो तो थकावट हो जाती है, उस थकावट को रिपेयर करने के लिए कौन से बच्चा प्रोटीन हमारे शरीर में मदद करते हैं? आपके एक्टिन एंड मायोसिन। क्या बच्चा आपका? Actin and myosin. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार। निम्न में से किसमें सबसे अधिक पसलियां पाई जाती हैं? निम्न में से किसमें सबसे अधिक पसलियां पाई जाती हैं? Crocodile, snake, ray fish, flying mammal. बताइए निम्न में से किसमें सबसे अधिक पसलियां पाई जाती हैं? इन इनमें से किसके अंदर सबसे अधिक पसलियां पाई जाती हैं? इनमें से किसके अंदर सबसे ज्यादा पसलियां पाई जाती हैं? तो बच्चा स्नेक। स्नेक को पहली बात तो बहुत सारे बच्चे समझते हैं कि इसके अंदर हड्डी नहीं होती, जबकि स्नेक आपका एक वर्टिब्री एनिमल्स में आता है। वर्टिब्री यानी जिनके अंदर रीढ़ की हड्डी पाई जाती है, तो स्नेक में आपकी रीढ़ की हड्डी पाई जाती है। ये आपका एक वर्टिब्री एनिमल है और इसके अंदर इनमें से सबसे ज्यादा पसलियां किसके अंदर होती हैं बच्चा? आपके स्नेक के ही अंदर होती हैं। यदि स्नेक की बॉडी को आपको डिवाइड किया जाए तो तीन पार्ट में डिवाइड होती है, आपका हेड एंड नेक, उसके बाद में बॉडी जहां पर आपकी रिब्स एंड इसकी वर्टिब्री प्रेजेंट होती हैं, and this one is your tail, this one is your tail, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये वर्टिब्री होती है, इसी के नीचे इस तरह से जो नुकीली संरचना होती है ये इसकी रिब्स होती हैं। अगला मेरा क्वेश्चन है कि सबसे जहरीला सांप कौन सा है, बताइए। वर्ल्ड में सबसे जहरीला सांप आपका कौन सा है, बताइए जी। इनमें से किस जीव में बाह्य कंकाल तंत्र नहीं पाया जाता, बताइए। एक्सोस्केलेटन सिस्टम इनमें से किसके अंदर प्रेजेंट नहीं होता है? एक्सोस्केलेटन सिस्टम इनमें से किसके अंदर प्रेजेंट नहीं होता है? तो एक्सोस्केलेटन सिस्टम इनमें से किसके अंदर आपका प्रेजेंट नहीं होता है? जो आपके कॉन्ड्रिकाइट्स होते हैं, जो आपके कॉन्ड्रिकाइट्स होते हैं इनके अंदर आपका एक्सोस्केलेटन सिस्टम नहीं पाया जाता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार। ओस्टियोसाइट्स इनमें से किसमें पाई जाती है? ओस्टियोसाइट्स इनमें से किसमें पाई जाती है, बताइए। ओस्टियोसाइट्स फाउंड इन, ओस्टियोसाइट्स इनमें से किसमें पाई जाती है, बताइए फटाफट जल्दी जल्दी। आप लोगों ने बहुत ही कम शेयर किया है क्लास को, थोड़ा सा आप लोग शेयर कीजिए, ऐसे बात नहीं बनेगी। ठीक है, बताइए ओस्टियोसाइट्स फाउंड इन, तो ओस्टियोसाइट्स इनमें किसमें पाई जाती हैं? आपकी हड्डी में। ठीक है, ओस्टियोसाइट क्या है बच्चा? आपकी हड्डियों में दो टाइप की आपकी सेल्स पाई जाती हैं, एक होती है आपकी ओस्टियोसाइट और एक होती है आपकी ओस्टियोक्लास्ट, एक होती है आपकी ओस्टियोक्लास्ट। ठीक है, ओस्टियोसाइट्स हड्डियां बनाने में मदद करती हैं और ओस्टियोक्लास्ट हड्डियों को रिपेयर करने में मदद करती हैं। ठीक है जी, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार। जो पक्षियों के पंख होते हैं वो क्या है, बताइए। The wings of birds are, पक्षियों के जो पंख हैं क्या वो उनके बाहर की तरफ बढ़ी हुई शरीर की कोई संरचना है, या आगे के हाथों का रूपांतरण है, या पीछे के पैरों का रूपांतरण है, या उनके अंदर ये नई स्ट्रक्चर बनी होगी? <coughs> ओस्टियोसाइट मतलब बच्चा, ओस्टियोसाइट आपकी एक सेल है जो आपकी हड्डियों में पाई जाती है। हड्डियों में पाए जाने वाली जो कोशिका है वो ओस्टियोसाइट और ओस्टियोक्लास्ट है। ओके मैम, अभी सब सो रहे हैं बेटा, सोने का तो गड़बड़ है। देखो स्टूडेंट लाइफ में यदि तुम लोग इस टाइम तक सो रहे हो तो गड़बड़ है मतलब फिर तो। तो देखो बेटा, पक्षियों के जो पंख हैं ये इनकी मॉडिफाइड फोर लिम्स यानी आगे के हाथों का ही रूपांतरण। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जीवन की उत्पत्ति कैसे हुई, माना जाता है कि सबसे पहले जो भी आपके एनिमल्स हैं उनमें फिश बने, फिश के बाद एम्फीबियंस, एम्फीबियंस के बाद रेप्टाइल्स, रेप्टाइल्स के बाद में बने आपके बर्ड्स, है ना। तो यानी ये माना जाता है कि जो आगे के हाथ रहे होंगे वही धीरे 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 मॉडिफाइड होकर आपके किसमें बच्चा, आपके पंखों में कन्वर्ट हो गए होंगे। क्योंकि जब पंखों की स्टडी की जाती है तो वो हाथ के ही जैसी आपकी सेम सेम चीजें आती हैं। जैसे हमारे हाथ में ये आपकी ह्यूमेरस, ये रेडियस, ये अल्ना, तो इसी तरह की सेम स्ट्रक्चर आपकी पंखों के अंदर भी देखी जाती है। जैसे हमारी उंगलियां हैं, इनको हम लोग फ्लैंजेस बोलते हैं। तो यहाँ पर बच्चा जब ये जो इनके पंख होते हैं, ये इनकी संरचना बिल्कुल उंगलियों जैसी ही लगती है। तो माना जाता है कि पक्षियों के जो पंख हैं वो पहले हाथ जो थे उनके, वही धीरे धीरे मॉडिफाइड होकर आपके क्या बन चुके हैं बच्चा, पंख बन चुके हैं।
ओके, चलिए, in human body cartilage is found in, इनमें से किसके अंदर आपकी कार्टिलेज पाई जाती है? इनमें से किसके अंदर आपकी कार्टिलेज पाई जाती है बताइए। In human body cartilage is found in, किसमें आपकी उपास्थि पाई जाती है? तो किसके अंदर बच्चा आपकी नोज यानी नाक के अंदर आपकी उपास्थि यानी कि आपकी कार्टिलेज पाई जाती है। यदि मैं आपसे बात करूं तो नोज के अंदर बच्चा आपकी तीन टाइप की कार्टिलेज पाई जाती है। एक कार्टिलेज जो आपकी इस नजाल बोन में यहाँ पर बच्चा प्रेजेंट होती है, एक होती है आपकी क्या सेप्टल कार्टिलेज, ठीक है, जो आपकी ये वाली हड्डी होती है, यहाँ पर बीच में एक आपकी सेप्टल कार्टिलेज, फिर उसके बाद अपर लेटरल, ठीक है, ये वाली सेक्शन में जो पाई जाती है अपर लेटरल नेजाल कार्टिलेज, और एक जो आपकी नोज की टिप पर पाई जाती है लोअर नेजाल कार्टिलेज। इन शॉर्ट आप लोग इतना याद रखेंगे, इनमें से किसके अंदर कार्टिलेज पाई जाती है, तो नोज के अंदर आपकी कार्टिलेज पाई जाती है। रेंग कर चलने वाले कशेरुकियों को क्या कहा जाता है? रेंग कर चलने वाले कशेरुकियों को क्या कहा जाता है बताइए। रेंग कर चलने वाले कशेरुकियों को क्या कहा जाता है? रेंग कर चलने वाले कशेरुकियों को क्या कहा जाता है? तो रेंग कर चलने वाले कशेरुकियों को हम लोग क्या बोलते हैं बच्चा? आपका रेप्टाइल्स बोलते हैं, आपका सरीसृप बोलते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है? मानव शरीर की सबसे मजबूत मांसपेशी कहाँ पाई जाती है? हमारे शरीर की सबसे मजबूत मांसपेशी यानी मसल कहाँ पर पाई जाती है बताइए। मानव शरीर की सबसे मजबूत मांसपेशी कहाँ पाई जाती है? मानव शरीर की सबसे मजबूत मांसपेशी कहाँ पाई जाती है? In neck, in hand, in jaw, in thigh. मानव शरीर की सबसे मजबूत मांसपेशी कहाँ पाई जाती है? <clears throat> बिल्कुल नहीं, थाई में नहीं पाई जाती बच्चा। मानव शरीर की सबसे मजबूत मांसपेशी हमारे जबड़े में ही पाई जाती है। जो ये वाली होती है ना, यहाँ पर ये जो बच्चा आपकी जो मेस्ट्रस मसल होती है, ये रही, ठीक है, ये वाली जो आपकी मसल है, जो ये वाली मसल होती है, ये आपकी सबसे मजबूत मसल होती है, ठीक है, ये आपकी क्या होती है बच्चा? सबसे मजबूत मसल होती है। और यदि पूछा जाए कि सबसे हार्ड, देखो स्ट्रोंग नहीं, सबसे हार्ड बोन यानी सबसे कठोर बोन कौन सी होती है, तो बच्चा वो भी आपकी ये नीचे वाले जबड़े की जो हड्डी होती है, ये वाली जो आपकी बोन होती है, जो बोन, यही आपकी सबसे कठोर, हार्ड पूछा गया है। स्ट्रोंग और हार्ड में डिफरेंस होता है। देखो हार्ड मतलब कठोर, यदि आपने किसी चीज को छुआ है, आपको वो कठोर लगती है, दैट्स मीन कि वो आपको क्या है, वो मतलब आपकी क्या है, हार्ड है। ओके, लेकिन यदि तुमने किसी चीज को आ, टच किया लेकिन वो आपको हार्ड नहीं लगती है, बट आपने उसकी जब उसको स्ट्रेच किया या उसकी कोई आपने वर्किंग कैपेबिलिटी देखी तो वो आपकी क्या है, बहुत जल्दी ब्रेक नहीं हुई है, दैट्स मीन कि वो चीज़ स्ट्रोंग है, दैट्स मीन कि आपकी वो चीज़ स्ट्रोंग है। ओके, तो स्ट्रोंग यदि पूछा जाए तो आपका अलग आंसर होगा, लेकिन यदि आपसे पूछा जाए कि सबसे हार्ड कौन सी है तब आपका आंसर होगा क्या, कि आपकी जो जबड़े की हड्डी है वो सबसे हार्ड बोन है। जोज आर एब्सेंट इज, किसमें जबड़े नहीं पाए जाते, किसमें जबड़े नहीं पाए जाते हैं बताइए। बर्ड्स, फिशेस, प्रोटोकोडेट्स या नन ऑफ दीज, इनमें से किसमें आपके जबड़े नहीं पाए जाते हैं? जोज आर एब्सेंट इज, किसमें जबड़े नहीं पाए जाते हैं, इनमें से किसमें आपके जबड़े नहीं पाए जाते हैं? बर्ड्स, फिशेस, प्रोटोकोर्डेट्स या नन ऑफ दीज। बिल्कुल, जो आपके प्रोटोकोर्डेट्स होते हैं इनके अंदर बच्चा आपके जबड़े नहीं पाए जाते। जो आपके प्रोटोकोर्डेट्स होते हैं इनके अंदर आपके जबड़े नहीं पाए जाते। प्रोटोकोर्डेट्स आपने देखा होगा कुछ इस टाइप के जो आपके एनिमल्स होते हैं, इनको हम किस में रखते हैं बच्चा, आपके प्रोटोकोर्डेट्स में रखते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से अस्थि निर्माण के लिए किसकी आवश्यकता नहीं होती? निम्न में से अस्थि निर्माण के लिए किसकी आवश्यकता नहीं होती है बताइए। निम्न में से अस्थि निर्माण के लिए किसकी आवश्यकता नहीं होती है बताइए। <clears throat> बताइए फटाफट। निम्न में से किसके निर्माण के लिए <clears throat> निम्न में से अस्थि निर्माण के लिए किसकी आवश्यकता नहीं होती है? तो देखो कैल्शियम की भी जरूरत होती है, कैल्शियम कार्बोनेट, फॉस्फेट भी पाया जाता है हमारी हड्डियों में, विटामिन डी की भी जरूरत होती है, लेकिन सोडियम की कोई जरूरत नहीं होती है आपकी हड्डियों के लिए। सोडियम की जरूरत कहाँ होती है? आपके ब्रेन में, ठीक है, ब्रेन के फंक्शन के लिए और हार्ट के फंक्शन के लिए। इनमें इंपल्स जनरेट करने में मदद करता है आपका सोडियम आयन। कौन बच्चा? आपका सोडियम आयन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Cytoskeleton is made up of, कोशिका कंकाल इनमें से किसका बना होता है? Cytoskeleton is made up of, कोशिका कंकाल इनमें से किसका बना होता है बताइए। कोशिका कंकाल इनमें से किसका बना होता है? Cytoskeleton is made up of, बताइए जी। तो cytoskeleton is made up of calcium carbonate granules. किसका बना होता है बच्चा? ये आपका कैल्शियम कार्बोनेट ग्रेन्यूल्स का आपका साइटोस्केलेटन बना होता है। मानव शरीर में किस तत्व का प्रतिशत सबसे अधिक होता है? मानव शरीर में किस तत्व का प्रतिशत सबसे अधिक होता है? हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, कार्बन या ऑक्सीजन। हमारे शरीर में इनमें से किस तत्व का प्रतिशत सबसे अधिक होता है?
मानव शरीर में किस तत्व का प्रतिशत सबसे अधिक होता है बताइए। हमारे शरीर के अंदर किस तत्व का प्रतिशत आपका सबसे अधिक होता है? तो बच्चा किसका आपका हमारे शरीर में <clears throat> किसकी ऑक्सीजन का रेशियो सबसे अधिक होता है। इनमें से किसमें किसका अधिक है, तब आपका आंसर ऑक्सीजन होगा। खोपड़ी के अंदर कुल कितनी हड्डियां पाई जाती हैं? हमारी क्रैनियम में यानी हमारी खोपड़ी के अंदर कुल कितनी हड्डियां पाई जाती हैं बताइए। हमारी खोपड़ी के अंदर कुल कितनी हड्डियां पाई जाती हैं बताइए। The number of bones in human skull in, खोपड़ी में कुल कितनी हड्डियां आपकी पाई जाती हैं? तो बच्चा आपकी आठ हड्डियां हमारी खोपड़ी के अंदर पाई जाती हैं। और ये आठ हड्डियां आपकी कौन कौन सी हैं? ये जो सबसे आगे वाली ये वाली जो हड्डी होती है इसका नाम है बच्चा आपका फ्रंटल बोन। फिर उसके बाद में बच्चा यहाँ पर यहाँ पर आपकी दो हड्डियां पाई जाती हैं जिनका नाम क्या है, पैराइटल बोन। फिर उसके बाद में बच्चा आपकी साइड में, ओके दिस वन, ये वाले एरिया में आपकी दो हड्डियां पाई जाती हैं जिनका नाम होता है आपका टेम्पोरल बोन। फिर उसके बाद में एक हड्डी यहाँ पीछे की तरफ होती है जिसका नाम होता है ओसीपिटल बोन। फिर उसके बाद में बच्चा क्या होता है आपकी इथेमोइड, ठीक है। यहाँ पर आपकी जो फ्रंटल है और ये जो आपकी क्या है बच्चा आपकी टेम्पोरल बोन है, इसी के पीछे आपकी होती है क्या, नहीं सॉरी ये वाली होती है बच्चा क्या आपकी इथेमोइड, ओके ये वाली यहाँ पर जो दिखाई दे रही है इथेमोइड। और एक हड्डी होती है जो हमारी सारी हड्डियों को कनेक्ट करती है जिसका नाम होता है स्फेनोइड बोन, जिसको हम की स्टोन बोन या बटरफ्लाई बोन भी बोलते हैं, जिसको हम की स्टोन बोन या बटरफ्लाई बोन भी इसको हम लोग बोलते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? <clears throat> नीचे दिए गए कार्यों में से कैल्शियम का कौन सा कार्य गलत है? कैल्शियम हमारे बोन्स और टीथ को बनाने में मदद करता है, एसिड और बेस को रेगुलेट करता है, खाना डाइजेस्ट करने में मदद करता है और हार्ट को, हार्ट बीट को रेगुलेट करने में भी मदद करता है। इनमें से कौन सी स्टेटमेंट आपकी गलत है? किसके लिए? कैल्शियम के लिए। तो कैल्शियम देखो बच्चा हड्डी और दांत बनाने में तो मदद करता है, है ना, ये तो बिल्कुल ठीक है। खाना पचाने में, खाना पचाने में यार मुझे नहीं लगता, क्योंकि देखो कैल्शियम क्या है, एक आयन है, आयन है तो देखो हार्ट बीट में मदद कर सकता है, डेफिनेटली कर सकता है, है ना। एसिड और बेस को रेगुलेट करने में मदद करेगा कि नहीं करेगा, डाइजेशन में मदद करेगा कि नहीं करेगा। पहला ऑप्शन आप लोग सब लोग बिल्कुल एकदम श्योर हो कि भाई पहला ऑप्शन तो देखो मैम ठीक है ही। अब देखते हैं कि भैया आपका यहाँ पर एसिड और बेस को रेगुलेट करने में ये मदद करता है कि नहीं करता। तो एसिड और बेस को रेगुलेट करने में मदद कर सकता है, लेकिन डाइजेशन से इसका कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। खाना पचाने में कैल्शियम का कोई रोल नहीं होता, वहां पर सारा खेल आपका एंजाइम्स का होता है, जो ऑलरेडी मैं आपको करा चुकी हूँ। An invertebrates does not have, अकशेरुकियों में क्या नहीं पाया जाता है? An invertebrates does not have, अकशेरुकियों में क्या नहीं पाया जाता है बताइए।
अकशेरुकियों में क्या नहीं पाया जाता है बताइए। An invertebrates does not have, अकशेरुकियों में इनमें से क्या नहीं पाया जाता है बताइए जी। तो अकशेरुकियों में इनमें से आपका क्या नहीं पाया जाता है? आपका नोटोकोड, बॉडी कैविटी, हामोकोल या गिल्स। तो अकशेरुकियों में आपका क्या भाई? नोटोकोड, ऑब्वियसली आपकी नोटोकोड इनमें आपकी नहीं पाई जाती है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Crown of teeth is covered by, crown of teeth is covered by, crown of teeth is covered by, दांतों का जो क्राउन होता है वो किसके द्वारा बना होता है? Crown of teeth is covered by, दांतों का क्राउन इनमें से किसके द्वारा बना होता है बताइए। बिल्कुल, तो जो आपका क्राउन होता है वो किसके द्वारा बना होता है बच्चा? वो आपका एनिमल के द्वारा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या रहेगा भाई? अगला क्वेश्चन है बच्चा कि the tusk of the teeth elephant is an enormously enlarge, यानी जो आपके हाथी के जो दांत हैं, जो बड़े दांत होते हैं, वो इनमें से किसका रूपांतरण है? अपर इंसीजर का, अपर कैनाइन का, लोअर कैनाइन का या लोअर इंसीजर का बताइए। जो आपके हाथी की सूंड में, हाथी की सूंड में जो आपके बहुत बड़े वाले दांत हैं वो किसका आपका किसका मॉडिफिकेशन हो सकते हैं, किसका मॉडिफिकेशन बच्चा आपका वो हो सकते हैं? तो जो बच्चा आपके हाथी के जो बच्चा आपके दांत हैं वो किसका? अपर इंसीजर का। ठीक है, जो आपके अपर इंसीजर है, बच्चों को लगता है कि नीचे की तरफ से निकले हुए हैं तो ये लोअर इंसीजर होते हैं, बल्कि ये लोअर नहीं, ये अपर इंसीजर का ही आपका मॉडिफिकेशन होते हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार। नेक्स्ट क्या है? बोन्स आर न्यूमेटिक इन, इनमें से किसके अंदर न्यूमेटिक बोन्स या खोखली हड्डियां पाई जाती हैं? इनमें से किसके अंदर न्यूमेटिक बोन या खोखली हड्डियां पाई जाती हैं बताइए। किसके अंदर bones are pneumatic in, pneumatic या खोखली हड्डियां इनमें से किसके अंदर आपकी पाई जाती हैं बच्चा? तो बर्ड्स के अंदर। बर्ड्स के अंदर न्यूमेटिक बोन या खोखली हड्डियां पाई जाती हैं, इसी वजह से ये फ्लाई कर पाते हैं। हड्डियों में ही वजन होगा, नहीं तो ये फ्लाई ही नहीं कर पाएंगे ना फिर तो। ठीक है, निम्न में से किस हड्डी को कोलर हड्डी कहा जाता है या इनमें से हम लोग ब्यूटी बोन किसको बोलते हैं? इनमें से हम लोग ब्यूटी बोन किसको बोलते हैं बताइए। किस हड्डी को कोलर हड्डी कहा जाता है या इनमें से हम ब्यूटी बोन किसको बोलते हैं बताइए। तो ब्यूटी बोन हम लोग इनमें से किसको बोलते हैं? क्लाविकल को बोलते हैं। ठीक है, जो आपकी क्लाविकल, जो ये जो आपकी बोन होती है, ठीक है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं बच्चा? ब्यूटी बोन बोलते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार क्या है। The glenoid cavity is found in, the glenoid cavity is found in, The glenoid cavity is found in, इनमें से ग्लेनोइड कैविटी किसके अंदर पाई जाती है? पेल्विक गिर्डल या पेक्टोरियल गिर्डल? देखो पेल्विक गिर्डल क्या होता है? पेल्विक गिर्डल यानी कि श्रोणी मेखला, ठीक है। पेल्विक गिर्डल यानी कि आपका श्रोणी मेखला। पेल्विक गिर्डल क्या होता है बच्चा? यानी आपके शरीर में पाए जाने वाली वो हड्डियां जो हमारे पैर को हमारे धड़ से जोड़ती हैं। और पेक्टोरियल गिर्डल, गिर्डल का मतलब ही आपका ये होता है मेखला, यानी कि जो हड्डियां हमारे हाथ और पैरों को हमारे धड़ से जोड़ती हैं। तो पेक्टोरियल गिर्डल यानी कि हाथ को जोड़ने वाली हड्डियां और पेल्विक गिर्डल मतलब पैर को जोड़ने वाली हड्डियां। तो यहाँ पर आपकी जो ग्लेनोइड कैविटी है ये किसके अंदर बच्चा आपकी पाई जाती है, मैं आपको डायग्राम के साथ में ही दिखा देती हूँ। ये आपकी किसके बच्चा पेक्टोरियल गिर्डल के अंदर पाई जाती है, दिस वन, ठीक है। यहाँ पर ये रहा, ठीक है। ये वाली जो आपका बच्चा सेक्शन है this one is glenoid cavity, ठीक है। ये आपका क्या है बच्चा? ग्लेनोइड कैविटी जो पेक्टोरियल गिर्डल के अंदर पाई जाती है। स्कैपुला इनमें से किसका नाम है? स्कैपुला इनमें से कौन सी हड्डी का नाम होता है? एसिटाबुलम, पेल्विक, शोल्डर या क्लाविकल, बताइए। The name of scapula, scapula इनमें से कहाँ की हड्डी का नाम है? स्कैपुला इनमें से कहाँ की हड्डी का नाम है बताइए। स्कैपुला इनमें से कहाँ की हड्डी का नाम है? तो स्कैपुला बच्चा इनमें से आपकी कहाँ की हड्डी का नाम है? आपकी शोल्डर, जो आपकी ये वाली हड्डी होती है, कंधे वाली हड्डी, इसी का नाम होता है आपका स्कैपुला बोन, ठीक है। चलिए, Colles fracture is associated with, Colles fracture इनमें से किस हड्डी में हुए फ्रैक्चर को हम लोग कोल फ्रैक्चर बोलते हैं? फीमर, अल्ना, रेडियस या ह्यूमेरस। किस हड्डी में हुए फ्रैक्चर को हम लोग कोल फ्रैक्चर बोलते हैं? फीमर, अल्ना, रेडियस या ह्यूमेरस, या बच्चा आपकी ह्यूमेरस। बच्चा बुक आएगी, बहुत जल्दी आएगी। मेरी कोशिश है सात या आठ फरवरी तक मैं आपके लिए बुक लॉन्च कर दूं, क्योंकि मुझे पता है science को लेकर आपको बहुत प्रॉब्लम्स हैं और बच्चा उस बुक को बनाने में पूरा एक साल का समय मुझे लगा है। ओके, तो आप लोग प्लीज़ जब बुक आए तो आप लोग उसे परचेज, मतलब ऑब्वियसली आप लोग डिमांड कर रहे हो तभी इतनी जल्द मैं थोड़ा सा मतलब उसको जल्दी लाने की कोशिश कर रही हूँ, नहीं तो मार्च अप्रैल तक टाइम खिंच रहा था आपका। तो अभी ये है कि भाई जो हमारे टाइपिस्ट साहब हैं, मैंने उनको ये बोला है कि आप थोड़ा सा समय चाहे एक्स्ट्रा ले लो, लेकिन एरर फ्री करना, क्योंकि बच्चा सिंपल सी बात है, मैंने कंटेंट उनको दे दिया है, अब टाइपिंग एरर होना बहुत बड़ा रिस्क हो जाता है। तो मैंने उनको यही बोला है कि भाई कोई टाइपिंग एरर नहीं होनी चाहिए, एक एक क्वेश्चन कोशिश करूंगी क्रॉस चेक करने की भी, बाकी फिर भी भाई भाई देखो ह्यूमन एरर है, उसको हम कुछ बोल भी नहीं सकते फिर इतना ना। तो रेडियस जो आपकी बच्चा, रेडियस आपकी, इसका त्रिज्या नहीं होता हिंदी में नाम, रेडियस जो बच्चा आपकी हड्डी है उसमें यदि आपके फ्रैक्चर हो जाता है तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं? देखो अल्ना एंड रेडियस, आपके हाथ में यहाँ पर जो ये दो हड्डियां पाई जाती हैं, यहाँ पर इस रेडियस में जो बच्चा आपका यदि फ्रैक्चर हो जाता है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? कोल फ्रैक्चर बोलते हैं। चलिए, The total number of bones found in the right upper limbs. हमारे हाथ के हाथ के अंदर कितनी हड्डियां पाई जाती हैं? हमारे हाथ में आपकी कितनी हड्डियां पाई जाती हैं बताइए, 25, 24, 30 या 60? बेटा मेरी क्लास की टाइमिंग सुबह 9 बजे है। <clears throat> बताइए हमारे हाथ में कुल कितनी हड्डियां पाई जाती हैं? तो हमारे हाथ में कुल कितनी हड्डियां आपकी पाई जाती हैं बच्चा? 30 हड्डियां पाई जाती हैं। किसमें बच्चा आपकी 30 हड्डियां पाई जाती हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा, आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? पेल्विक गिर्डल की तीन हड्डियों के जंक्शन पर इनमें से कौन सा कप निहित है, या फिर उस हड्डी का नाम क्या है जो हमारे पेल्विक गिर्डल की तीनों हड्डियों को जोड़ती है? उस हड्डी का नाम क्या है जो हमारे पेल्विक गिर्डल के तीनों हड्डियों को जोड़ती है? बताइए। पेल्विक गिर्डल की तीनों हड्डियों को जोड़ने वाले जोड़ने वाले बच्चा आपके जंक्शन का नाम क्या है? आपका एसिटाबुलम, ठीक है, क्योंकि ये जो ऊपर लिखा है इलियम, इस्कियम, प्यूबिस, ये तो तीनों खुद हड्डियां ही हैं और इनको जोड़ने का काम कौन करता है? आपका एसिटाबुलम करता है, ठीक है। इनको जोड़ने का काम आपका कौन करता है बच्चा? ये रहा आपका क्या बच्चा? एसिटाबुलम, इनको जोड़ने का आपका काम करता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार। इलियम, इस्कियम और प्यूबिस मनुष्य की एक श्रोणी श्रोणी पार्ट की या श्रोणी भाग की, ठीक है, श्रोणी कमर नहीं होना चाहिए था, श्रोणी भाग की तीन हड्डियां हैं, बताइए। इलियम, इस्कियम और प्यूबिस, इलियम, इस्कियम और प्यूबिस तीनों की तीनों पेल्विक गिर्डल में पाए जाने वाली हड्डियां हैं। यह बात सच है या नहीं? यह बात सच है या नहीं? इलियम, इस्कियम और प्यूबिस तीनों की तीनों बच्चा कहाँ पाई जाती हैं आपके? कहाँ पाई जाती हैं आपके? पेल्विक गिर्डल में पाए जाने वाली बच्चा ये आपकी हड्डियां हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है? ठीक है, चलिए जी एक सेकेंड। चलिए अगला क्वेश्चन है बच्चा, निम्नलिखित में से किसे घुटने की टोपी या नी कैप के रूप में हम इनमें से किस हड्डी को जानते हैं? नी कैप के रूप में हम इनमें से किस हड्डी को जानते हैं बताइए। नी कैप के रूप में हम इनमें से किस हड्डी को जानते हैं? तो क्या बच्चा आपकी कौन सी हड्डी को? बिल्कुल पैटेला। पैटेला को हम लोग क्या बोलते हैं बच्चा? आपका नी कैप, ठीक है। पैटेला जो आपकी हड्डी होती है, आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा जहां पर आपकी पैटेला प्रेजेंट है, इसको हम लोग नी कैप के रूप में जानते हैं। The study of joints is known as, बताइए, the study of joints is known as.
The study of joints is known as archaeology, osteology, आपका सेंडेस्मोलॉजी या ऑर्थोलॉजी। स्टडी ऑफ जॉइंट्स हम लोग इसको क्या बोलते हैं बच्चा आपका? ऑर्थोलॉजी। क्या बोलते हैं बच्चा आपका? ऑर्थोलॉजी क्या होती है आपका? स्टडी ऑफ जॉइंट्स को हम लोग ऑर्थोलॉजी बोलते हैं। The synovial joints is also known as, synovial joints का दूसरा नाम क्या होता है? साइनोवियल जॉइंट्स का दूसरा नाम बच्चा आपका क्या होता है? तो साइनोवियल जॉइंट्स का दूसरा नाम आपका होता है क्या? डाइथ्रोसिस। क्या बच्चा आपका? डाइथ्रोसिस। कुछ चीजें देखो बच्चा आपको थोड़ा सा रट्टाफिकेशन करना पड़ेगा। Which of the following disease is associated with joints? Which, which of the following disease is associate, is associated with joints? निम्न में से कौन सा रोग जोड़ों से जुड़ा है? <clears throat> तो बिल्कुल आर्थराइटिस यानी कि गठिया, ठीक है, गठिया जो है बच्चा ये आपका किसमें, आपके जोड़ों में होने वाली ये आपकी एक बीमारी है, ठीक है, जिसमें आपके जहां जहां पर जॉइंट्स होते हैं वहां से आपके जो ऑर्गन होते हैं जैसे हाथ और पैर की हड्डियां, उंगलियां, इस तरह से बच्चा आपकी तिरछी होनी शुरू हो जाती हैं। चलिए, which cartilage is present in joints of long bone? बताइए, लंबी हड्डियों को जोड़ने के लिए इनमें से कौन सी उपास्थि पाई जाती है? हमारे शरीर में जो लंबी हड्डियां हैं उनको जोड़ने के लिए इनमें से आपकी कौन सी उपास्थि प्रेजेंट होती है? तो कौन सी बच्चा आपकी हाइलिन, कौन सी आपकी कार्टिलेज पाई जाती है? Hyaline cartilage. Beauty bone is the name of which bone? Beauty bone is the name of which, which bone? किस हड्डी, हड्डी को सौंदर्य हड्डी कहा जाता है? किस हड्डी को सौंदर्य हड्डी कहा जाता है? Beauty bone is the name of which bone? किस हड्डी को सौंदर्य हड्डी कहा जाता है? तो किसको बच्चा हम लोग नेक बोन को, किसको बच्चा आपकी जो ये वाली जो कॉलर बोन होती है, क्लाविकल बोन होती है, यहाँ पर जो हड्डी पाई जाती है इसी को हम लोग ब्यूटी बोन के नाम से जानते हैं। Stitches are immovable joints. Stitches जो होते हैं वो आपके इमूवेबल जॉइंट्स होते हैं, ये बात सही है या नहीं? ये बात सही है या नहीं? तो स्टिचेस जो होते हैं वो बिल्कुल आपके इमूवेबल जॉइंट्स होते हैं। चलिए, joints can be classified into, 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 बताइए कितने प्रकार के जॉइंट्स होते हैं? तो बच्चा आपके तीन प्रकार के जॉइंट्स होते हैं। कितने प्रकार के आपके? तीन प्रकार के जॉइंट्स होते हैं। फिब्रस जो मूव नहीं कर सकते, इमूवेबल, जैसे हमारी खोपड़ी में जो आपके जॉइंट्स पाए जाते हैं। कार्टिलिएज जो सेमी मूवेबल होते हैं, जैसे कि मैं अपनी गर्दन को एक फिक्स एंगल तक ही मूव कर सकती हूँ। और साइनोवियल मतलब जो आपके फ्रीली मूव कर सकते हैं, ठीक है, साइनोवियल मतलब जो आपके फ्रीली मूव कर सकते हैं, जैसे कि हमारे हाथ और पैर में पार, पाए जाने वाले जो जॉइंट्स होते हैं वो आपके साइनोवियल जॉइंट्स होते हैं। चलिए, साइनोवियल जॉइंट्स इज, इनमें से कौन सा आपका साइनोवियल जॉइंट्स हो सकता है? इनमें से कौन सा आपका साइनोवियल जॉइंट्स हो सकता है बताइए। साइनोवियल जॉइंट्स इज, इनमें से कौन सा आपका, तो बिल्कुल बॉल एंड सॉकेट जॉइंट। कौन सा बच्चा आपका बॉल एंड सॉकेट जॉइंट जो है ये आपका साइनोवियल जॉइंट्स होते हैं। ओके, चलिए फ्रीली मूव होते हैं। अगला क्वेश्चन है hinge joint exist between. Hinge joint, hinge joint का मतलब होता है, देखो हिंज मतलब कब्जा, तो आपके घर में जो दरवाजा होता है, खिड़की होता है, वो एक ही डायरेक्शन में आपका मूव कर सकता है, है ना। जैसे कि मान लो अब जैसे मेरा ये हाथ है, ठीक है, मैं इसको इस डायरेक्शन में ही मूव कर सकती हूँ, मैं इसको नीचे की डायरेक्शन में मूव नहीं कर सकती। तो ऑब्वियसली वो जॉइंट्स जो आपके ऑर्गन या हड्डियों को एक ही डायरेक्शन में मूव करने में मदद करते हैं वो आपके हिंज जॉइंट होते हैं, ठीक है। जैसे कि कहाँ पर बच्चा आपका ह्यूमेरस और अल्ना में पाया जाने वाला जो आपका जॉइंट है, ह्यूमेरस और अल्ना में, ठीक है, ह्यूमेरस आपकी ये वाली हड्डी होती है, अल्ना आपकी यहाँ पाई जाती है, तो यहाँ जो आपका जॉइंट होता है ये कैसा होता है, आपका हिंज जॉइंट होता है। चलिए, human body's main organ of balance is located in which ear? मानव के शरीर में संतुलन बनाए रखने के लिए हमारे कान में आपका एक लिक्विड पाया जाता है, एक द्रव पाया जाता है, और वो कान के कौन से हिस्से में हो सकता है? वो कान के कौन से हिस्से में हो सकता है? मानव शरीर के संतुलन का मुख्य <clears throat> बिल्कुल, तो कौन सा होता है बच्चा आपके मिडल पार्ट में होता है या इनर पार्ट में होता है? तो किसमें होता है बच्चा? ये आपके इनर पार्ट में एक लिक्विड पाया जाता है जो हमें सीधा खड़ा रखने में मदद करता है, जो हमें सीधा खड़ा रखने में बच्चा मदद करता है। अब लास्ट में आप सब लोग देखेंगे बच्चा कि किस तरह से बच्चा आप लोग, यदि आप लोग फर्स्ट टाइम में एएलपी या रेलवे की किसी वैकेंसी में आप लोग सिलेक्शन चाहते हैं तो Adda 247 आप लोग वेबसाइट विजिट करेंगे, यहाँ पर ऑल कोर्स में जाएंगे और आप लोग रेलवे सेलेक्ट करेंगे। आप लोग बच्चा RRALP का ये बैच है जो आपका 27 जनवरी से लाइव स्टार्ट होने जा रहा है। ऑलरेडी हजारों बच्चे बच्चा पिछले छह महीने से, आप लोग शायद अभी जुड़े हो, छह महीने से बच्चे तैयारी कर रहे हैं आपकी एएलपी की। तो आप लोग एक कूपन कोड लगाएंगे यहाँ पर डिस्काउंट के लिए वाई चार सौ छियालीस।
क्या बच्चा वाई चार सौ छियालीस आप लोग यहाँ पर कूपन कोड अप्लाई करेंगे तो आप लोगों को मैक्सिमम डिस्काउंट यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। आप लोगों को बच्चा मैक्सिमम डिस्काउंट यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है जी। क्लियर बच्चा? समटाइम हमारा जो बोर्ड है ये हैंग हो जाता है, बट आपका नहीं होगा, don't worry. Y four four six आप जैसे ही बच्चा यहाँ पर अप्लाई करोगे मात्र चार सौ अट्ठानवे रुपये में <clears throat> एक साल के लिए बैच आपको मिल जाएगा, बिकॉज <clears throat> आज रात बारह बजे तक आपकी डबल वैलिडिटी ऑन है। बट I prefer कि यदि आपको देखो रेलवे की एनटीपीसी ग्रुप डी जितनी भी वैकेंसी आने वाली है इन सब की एक साथ तैयारी करनी है तो बेस्ट रहता है बच्चा रेलवे का महापैक। इस महापैक में देखो आपको तेरह सौ चौहत्तर तो टेस्ट सीरीज मिलेंगी, एनटीपीसी ग्रुप डी, ठीक है, इन सब की आपकी आरपीएफ वगैरह की जितने भी मतलब आपके एग्जाम आने वाले हैं इन सब की फ्री में टेस्ट सीरीज, या यदि एग्जाम पैटर्न बदलता है, सिलेबस बदलता है तो उनकी ऑटोमेटिकली बच्चा आपको टेस्ट सीरीज यहाँ पर सबकी फ्री में मिलेंगी। पाँच हजार प्लस आपके वीडियो कोर्स हैं जो आपको फ्री में मिलेंगे। जो बेस्ट टीचर हैं हमारे उनके पाँच हजार वीडियो कोर्स आपको फ्री में मिलेंगे। और बच्चा पाँच सौ घंटे की लाइव क्लास, पाँच सौ घंटे की बच्चा आपको लाइव क्लास इसमें यहाँ पर फ्री में मिलेगी, ठीक है। पाँच सौ घंटे की लाइव क्लास, जैसे मान लिया भाई देखो मेरा ये बैच अभी आपका चल रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर देखो ये सारे चैप्टर मैं कंप्लीट कर चुकी हूँ, है ना, ये सारे चैप्टर मैं इसमें पढ़ा चुकी हूँ आपके, लेकिन ये यहाँ पर आपको लॉक्ड दिख रहा है अभी। कब अनलॉक हो जाएगा? जब आप लोग परचेज कर लोगे, ठीक है। तो इस तरह से बच्चा ये सारी चीजें आपको इसमें चार सौ छियानवे ई बुक्स हैं जो आपको इसमें फ्री में मिलती हैं। बताओ इससे ज्यादा अच्छा और सस्ता आपके लिए क्या ही हो सकता है, है ना। और ये अब नहीं, दो हज़ार पच्चीस तक रेलवे में जितनी वैकेंसी आएंगी तब तक वैलिड रहेगा। एक बार सब्सक्रिप्शन लेने के बाद आपको दोबारा कुछ भी परचेज नहीं करना पड़ता। लेकिन मैम वो तो चार सौ रुपये का है, ये आपका अड़तालीस सौ रुपये का दिख रहा है, तो ये सेम कॉन्सेप्ट यहाँ पर भी अप्लाई है। कूपन कोड आप लोगों को लगाना है वाई चार सौ छियालीस, वाई चार सौ छियालीस डिस्काउंट के लिए। तो ग्यारह सौ रुपये में दो साल के लिए, बल्कि एक हज़ार कुछ से ही बढ़ जाता है एप्लीकेशन का, तो आप एप्लीकेशन से आपको एक हज़ार रुपये में अगले दो साल के लिए रेलवे में जो आपकी लगभग लगभग दो तीन लाख जितनी भी वैकेंसी आने वाली है उन सब की तैयारी ये इकलौता रेलवे का महापैक कराता है। तो इससे ज़्यादा आप लोग बच्चा सस्ता और क्या ही हो सकता है, आप लोग खुद ही सोच सकते हैं। तो डबल वैलिडिटी ऑन है, इस डबल वैलिडिटी के मौके को आपको छोड़ना नहीं है। फटाफट से सारे बच्चे जिनको आप किसी को जानते हैं उनको भी प्रेफर कर सकते हैं, बट कोड जरूर बता देना क्योंकि बच्चा इसके बिना नहीं तो आपका ज्यादा पैसा लग जाएगा। यदि मैं आपसे किताब की बात करूं तो देखो बेस्ट किताब आपके लिए मैं आपको बता देती हूँ। यदि आपको जनरल अवेयरनेस की किताब पढ़नी है, मेरी science की किताब आने वाली है, तो आप लोग बच्चा एसएससी में जाकर एमटीएस जब सेलेक्ट करोगे या कोई भी सेक्शन सेलेक्ट कर लेना एसएससी में जाकर, तो बच्चा ये जो आपकी किताब है जीके जीएस बुक जो है बच्चा, ये आप सेलेक्ट कर सकते हो, इसे ऑर्डर कर सकते हो। वाई चार सौ छियालीस एस कोड लगाकर आपको दो सौ कुछ रुपए में ये किताब तुम्हारे घर पर पहुंचा दी जाएगी, जिनको भी जनरल अवेयरनेस की अलग से किताब पढ़नी है। बट लास्ट में मैं फिर आपसे एक बार यही बोलूंगी, डबल वैलिडिटी है, मौका नहीं छोड़ना है आप लोगों को। इतना भरोसा तो शायद आप लोगों को हो ही गया होगा कि यार यहाँ टीचर सुबह से लेकर रात तक तुम्हारे लिए मेहनत करते हैं, तो ऑब्वियसली आपको कोई गलत सजेशन हम लोग नहीं देंगे, ठीक है। एक हज़ार रुपये में बच्चा ये आपका रेलवे का महापैक आपको मिल जाएगा। <clears throat> ओके, तो कूपन कोड क्या लगेगा डिस्काउंट के लिए? वाई चार सौ छियालीस, किसके लिए बच्चा? रेलवे के महापैक के लिए। <clears throat> ठीक है, क्लियर जी, बात समझ में आई? आज ही आप लोगों को परचेज कर लेना है ये, जो भी बच्चे हमसे पहली बार जुड़े हैं। तो चलिए भाई, अभी मेरी पेड क्लास का समय हो चुका है, अब पेड क्लास वाले बच्चे इंतजार कर रहे होंगे। जो भी यहाँ पर पेड क्लास वाले बच्चे हैं, आप लोग फटाफट आइए, पेड क्लास को स्टार्ट करते हैं। Okay, bye bye, take care, जय हिंद।